South film का क्रेज दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। जहां एक ओर धड़ल्ले से साउथ की फिल्में रिलीज हो रही है, तो वहीं जल्द से जल्द उन फिल्मों की हिंदी डबिंग भी हो रही है। ऐसे में आज हम आपको उन टॉप डबिंग आर्टिस्ट के नाम बताएंगे जो अभी सुपरहिट साउथ फिल्मों के हिंदी डबिंग के लिए सुर्खियां बटोर रहे हैं। Shreyas Talpade. Superhit film Pushpa के हिंदी वर्जन के लिए एक्ट्रेस श्रेयस तलपड़े ने अल्लू अर्जुन के लिए अपनी आवाज़ दी है, जिसके लिए उनकी जमकर तारीफ हो रही है। श्रेयस ने हाल ही में पुष्पा हिंदी के लिए मिले प्यार के लिए सोशल मीडिया के जरिए सबको धन्यवाद कहा है। sanket mhatre. sanket mhatre एक नामचीन वॉइस एक्टर है, जिन्होंने नेशनल और इंटरनेशनल कई प्रोजेक्ट्स के लिए काम किया है। साउथ के एक्टर अल्लू अर्जुन, महेश बाबू और राम पोथिनेनी के फिल्मों के हिंदी वर्जन के लिए Sanket official Hindi voice artist हैं। शरद केलकर। टीवी के जाने माने एक्टर शरद केलकर एक वॉइस ओवर और डबिंग आर्टिस्ट भी हैं। फिल्म बाहुबली में प्रभास के किरदार के लिए शरद केलकर ने ही हिंदी डबिंग की थी। राजेश कावा। एक्टर विजय की कई फिल्मों में राजेश कावा ने ही हिंदी में अपनी आवाज़ दी है, जिसमें फिल्में जैसे सुपर हीरो शहंशाह और थिरुमल्लाई भी शामिल है। साथ ही एक्टर धनुष की भी कई फिल्मों में राजेश कावा ने हिंदी में अपनी आवाज़ दी है। मनोज पांडे। एक्टर राणा दग्गुबाती की फिल्मों के official dubbing voice artist Manoj Pandey है। विनोद कुलकर्णी। एक्टर ब्रह्मानंदम की कई फिल्मों के लिए विनोद कुलकर्णी ने अपनी आवाज़ दी है।